आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ इस Question में हमें गिवन है कि हमारे पास एक सिलेंट्रिकल कॉपर कंड़क्टर है जिसको नाम दे दिया A, B लेंथ L है और उसके जो एरिया ओफ क्रॉस सेक्षन है उसमें लाज नंबर ओफ फ्री लेक्टरॉन्स है विचाट मीन टेंप्रेचर मूव आट रांडम विदिन दा बॉड़ी ओफ कंड़क्टर लाइक बॉलेक्ट्रॉन्स और जो फ्री लेक्ट्रॉन्स है वो मूव कैसे करते है लाइक बॉलेक्ट्रॉन्स और जो उनका थर्मल मोशन है रूम टेंप्रेचर पे वह है जो आवरेच स्पीड है जो आवरेच स्पीड ओफ दी फ्री लेक्ट्रॉन्स विद विच दे डृफ्ट तो वर्थ पॉजिट इवेंट अफ अ कंड़क्टर अंडर दी एफेक्ट अफ अप्लाइड इलेक्ट्रॉन्स इसका फॉर्मला होता है E, capital E, tau by M, where small e जो है हमारा charge of electron है, capital E जो है वो इलेक्ट्रिक फील्ड है, tau जो है वो relaxation time है, tau is relaxation time और जो small m लिखा है वो हमारा है mass अब हमसे question में पूछा गया है, when the potential difference is applied, the two ends of a conductor and electric field exist जब हमारे पास, जो question में हमें given था कि हमारे पास एक cylindrical conductor है, जिसका name इन्होंने दे रखा है A, B, length L है और इस पे potential difference V अप्लाए किया गया है, A is the area of cross section, अब इस दोनों ends पे potential difference अप्लाए करा दी तो जो electric field होगी, वो कहां exist करेगी, तो जब भी potential difference दोनों ends पे V is applied, applied, add both ends, both ends of a conductor, तो जो इसमें electric field है, तो electric field कहा होगी? it exists between the conductor, between the conductor न्या क्या सकते हम, inside the conductor, अब हमारा पास चार options गेवान है, पोस्ट में लिखे outside the conductor, यह तो गलत होचेगा, सेकेंड में लिखे inside the conductor, मतलब option 2 हमारा क्या होचेगा, correct answer Classics to 12 से लेके, Need IIT जेही, Means और Advanced के लेवल तक, 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा, आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप, यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स, 8444 सूपर